अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक बुटन प्रेस करते हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें चलिए फिर वीडियो शुरूर करते हैं अज की इस एपईस gotta choose we directly लें서 the sh Pi और आपके लिए homemade chocolate की recipe और यह homemade chocolate FDP रेसेपी जो मैं आपके साथ से यह बिल्कुल मार्केट की जैसी चॉकलेट बनके त्यार होगी और आप बहुत ही कम पैसों में बहुत ज्यादा चॉकलेट घर पे बना सकते हैं तो इसे बनाने के लिए मैंने यह लिया है वाइट कमपाउंड चॉकलेट यह तक्रिवन 200 ग्राम्स होगा और यह दूसरा वाला है डाक कमपाउंड चॉकलेट यह 150 ग्राम्स होगा तो यह 400 ग्राम्स का पैकेट आता है यह वाइट चॉकलेट कमपाउंड जो है यह आपको 125 का पहले चुट्चोटे पोर्शन में यह होता है एस तरह के चुट्चोट टुकड़े होते हुसे और यह डाख कंपॉंड है यह आपका 85 रूपीज काता है तो इसमें से में हम नँटें ना जोन से चोकलेट पहले यूज खो हुआ हो हम scripture voodam ऐसे चोकलेट ना गया date से बटर में लखेंग और उसमें से में ऐसे चोकलेट नहीं हैं आ आएंभर, जोन से सब्सक्रांस एक रही चॉकलेat एड्ट ने में चंब जकेनल होकूँगा पुरीझा चॉकलें में हिंए में पूसेर की साध्ट को चलाई कर सिर्एं के नहीं हो डाट को हमारी पूर्ण चॉकलेट को आता है तो बिल्कुल से थैट ही कि परते सीट शचीð用 दौित को सब्धार है तो बस यह हमारी जो ड्राइब फ्रूट से रोस्ट हो चुके हैं यह देखिए इन पर हलका सा ब्राउन कलर आ गया है और अब बस इसको फ्लेम आफ करके ठंडा होने के लिए रख देते हैं और अब मैं यहां पर डबल बॉयलर बना रहे हूं तो मैंने यहां पर नीचे एक पैन लिया है और उसमें मैंने थोड़ सा पानी लिया है तक्रिबन एक किलास पानी मैंने लिया है और उसको बॉयल करने के लिए रख दिया था और उसके उपर मैंने एक गाज के बाउल में च पानी से बिल्कुल टच ना करें उसके उपर ही रहे तो इस तरह से अप डबल बोईलर बना के चोकलेट को मैल्ट कर सकते हैं और यह आप माइक्रो बेम में या आवन वगऴा में भी आप इसे मैल्ट करके फिर आप इसकी चॉक्लेट बना सकते हैं तो मैं हैं यहां पर डब अगर आप चोट चोटे पीसिस करें लेते हैं तो यह थोड़ी जल्दी मेल्ट हो जाएगी तो यह देखें मैल्ट होना शुरू हो गई है बस इसको दो तीन मेल्ट और लगेंगे मैल होने में इसको चलाते हुए हम मैल्ट कर लेंगे और हमारा पानी जो है बहुत जादा गरम हो गया है तो मैंने यहाँ पे अभी फ्लेम को आफ कर दिया है और उसके बाद में इसको मेल्ट कर रहे हूँ तो यह देखे हमारी चॉकलेट मेल्ट होना शुरू हो गई है बस एक दो मिनट के अंदर यह मेल्ट हो जाएगी और फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है बिल्कुल लो फ्लेम पे आप इसको बॉयल करें पानी को और उसके बाद अगर आपको लगे पानी बहुत जादा ना extreme जाट है तो आप फ्लेम को से और आप आप कर सकते हैं और उसके बाद एक्-डो मिनट बाद फर आपको लो फ्लेम के अप इसे से फिर से डाम कर सकते हैं तो यह देखें मैल्ट हो गई है पूरी तरह से अर फ्लेम को मैंने आफ चरदिया ए сам और अब एसे डबल बॉयलर अब इसमें एड़ कर रहे हूं यह जो मैंने ड्राइब फ्रूट्स जो एड़ा है तो इसमें बटर जो भी बचा हुआ है वह बटर भी एड़ कर लिया है मैंने और अब से मिक्स कर लेंगे तो यह हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है चॉकलेट के लिए तो चलिए अब चॉकलेट बनाना शुरू करते हैं यह मेरे पास एक चॉकलेट मोल्ड है यह ओनलाइन आपको कहीं भी मिल जाएगा फ्लिप कार्ड ऐमाजोन किसी वेफसाइट पर आपको मिल जाएगा और बहुत एजी लिए आप इसे ओनलाइन ले सकते हैं तो चलिए इस प चॉकलेट को फिल कर लेंगे और अगर आपको लगिए चॉकलेट भी में थे को रही है तो आप थो बड़ा इसे गरम कर लें पानी को और अब चॉकलेट पाने को और उसके बाद फिर आप इसको पुरी तरह से एद national का फिल कर लेंगे जितने भी मोल्ड बने हूए हैं सबक जो चॉकलेट थोड़ी बहुत गिर जा रही है उसको आपको ज्यादा टेंशन लेने की ज़रूद नहीं है जब यह बन जाएगी चॉकलेट तो यह आप बाद में भी क्लीन कर सकते हैं और अगर आपके पास चॉकलेट मोल्ड नहीं है तो आप जो फ्रिज की हमारे पास आइस ट्रे होते हैं उनमें भी आप इसे सेट कर सकते हैं चॉकलेट को उसमें भी इजिली यह सेट हो जाएगी तो इस तरह से मैं मोल्ड में इसे सेट कर रहे हूं बहुत ही आसानी से आप घ और बहुत ही लो कॉस्ट में आप इसे बना के रेडी कर पाएंगे। बहुत ही डिलिशुस बनती हैं जासे आप बाहर की मार्केट की जो चॉकलेट्स चाफ में गएंगे। तो ये देखिए मैंने फिल कर लिया है सबको और आप इसको में दो खंटे के लिए फ्रेज में रख दूंगी और मेरे पास थोड़ा सा बचा हुआ है लास्ट में तो ये मेरे पास एक प्लास्टिक का चोटा सा लांच बॉक्स का एक डबा है कंटेनर है इसमें मैं इसको फिल कर लेती हूं थोड़ी सी चॉकलेट तो मैं इसे सेट कर लूँगी तो दो घंटे हो गए है हम अपनी चॉकलेट को डी मोल्ड कर लेते हैं तो ये देखिए मैंने अल्रेडी एक निकाल लिया है मैंने चेक करा था कि ये सेट हो गया कि नहीं त इस हमारा चौकलेट बहरा जाए है, बहुति नीचे से प्रेस करना पाइग और हमारी चौकले अची चॉकलेट बन के रिडि शी तरही मैं चॉकलेटेंचे निकाल, पर्षक, अबसे है ऄगल के चॉकलेट के मौल्ट है, तो वो मैं आपको दिखाओगे किस तरह की हमारी चॉकलेट बनके रेडी हुई है तो ये देखिए हमारी चॉकलेट हर्ट शेप में है और ये देखिए इसमें एक डिजाइन बना हुआ है राउंड शेप में है ये देखिए स्क्वेर शेप में है इस तरह से बहुत सारे ये देखिए बहुत ही प्यारी प्यारी सी चॉकलेट की डिजाइन है और हमने चौकलेट तियार चौकलेट बनाएं। यहां कम पैसों में बहुत जादा चौकलेट बना हैं। आप एसे डाइप सकते हैं। यहां को ज्रूर को जरूर ट्राइब मरें डिया। और अपना feedback मेरे साथ share जरू कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए है तो मेरे चैनल को subscribe जरू कीजिए तो फिर मिलती हूँ आप से मैं next video में and thanks for watching this video झाल झाल